दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब चैनल पर Forsage ऑन BUSD का जो प्लान है उसके ऊपर वीडियो अपलोड किया था, जिसमें से मैंने डिटेल्स में बताया था कि Forsage का प्लान क्या है, कैसे इसमें वर्क करना है, कैसे इनकम करना है, वो चीज़ें मैंने डिटेल्स में बताया था। लेकिन जब मैंने वहाँ पर एक कमेंट सेक्शन में जाकर देखा तो यहाँ पर एक कमेंट देखकर मैं सरप्राइज रह गया। ये कमेंट किया गया था मृदुल शर्मा जी के द्वारा और ये वीडियो उन्हीं को डेडिकेटेड है, क्योंकि अपने आप में ये कमेंट बहुत सारी चीज़ों को बता रही है। जैसा कि इन्होंने कमेंट किया है कि सर आप वीडियो बहुत अच्छा बनाए हो, पर सच कहूँ तो जिसने जिसने ये नाम फर्स्ट टाइम सुना है उसके लिए यह सब कुछ बाउंसर है। जैसे मेरे लिए है, पूरा वीडियो देखने के बाद भी ये नहीं समझ आया कि आखिर करना क्या है। तो एक्चुअली कहा जाए तो फ्रेंड्स, मैं ये कमेंट्स देखकर अपने आप में सरप्राइज रह गया और तभी मैंने यहाँ पर इनको रिप्लाई किया कि आपके कमेंट के ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो दोस्तों आज ही हाजिर हूँ मैं आपको इसी के रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो। जो लोग Forsage को फर्स्ट बार सुने हैं, डिसेंट्रलाइज प्लान को फर्स्ट बार सुने हैं, BUSD को फर्स्ट बार सुने हैं और Binance Smart Chain को फर्स्ट बार सुने हैं, उसके लिए पूरा वीडियो बिल्कुल सिंपल वे बताऊंगा ए टू जेड। और ये मैं मान के चलूंगा कि आप ना Forsage के बारे में जानते हैं, ना BUSD के बारे में जानते हैं, ना Binance Smart Chain के बारे में जानते हैं। पूरा डिटेल्स वीडियो होने वाला है, तो वीडियो प्लीज लास्ट तक देखिएगा, तभी आप सारी चीज़ों को समझ पाएंगे। और अगर आप चैनल में न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और इस टाइप का वीडियो मैं आपके सामने नेक्स्ट और भी लाता रहूं। तो ये जो मैं आपको वीडियो बनाने पेश करने जा रहा हूं, ये वीडियो मैं आपको डायरी और पेन में करने जा रहा हूं। बेसिक रूप से सारी चीज़ें वन बाय वन समझाऊंगा कि ये प्लान है क्या, करना क्या है, इनकम कैसे करना है, उस इनकम को बैंक में कैसे लेना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेक श्योर, मैं आप रिपीट करता हूं, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नहीं है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करता हूं कि सारा पेज जो है वो आपको प्रॉपर रूप से दिख रहा होगा, ठीक है। इसी के बारे में हम डिटेल्स बात करेंगे, बिल्कुल बेसिक तरीके से बात करेंगे। तो वीडियो अगर आपके पास टाइम है तो टाइम निकालकर आराम से वीडियो देखिएगा। अगर आप जल्दबाजी में वीडियो देखेंगे तो आप पूरे तरीके से प्रोजेक्ट को समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो Forsage में करना क्या है इसको मैं बाद में बताऊंगा। Forsage में काम करने से, टीम बनाने से आपको मिलेगा क्या, क्योंकि मैक्सिमम जो कमेंट आया था, जो मुझे समझ में आया कि इसमें मिलता क्या है, ठीक है, क्या फायदा होगा। तो यहां बात करें आपको फायदा होगा BUSD, ठीक है। अब यहां पर जो लोग इस चीज को पहली बार सुन रहे हैं उसके लिए तो बहुत परेशानी है कि भाई ये BUSD आखिर क्या है, हम तो सिर्फ रुपया को जानते हैं, BUSD क्या है। तो दोस्तों यहां पर मैं डिटेल बताना चाहूंगा BUSD क्या है। रुपया, रुपया जैसे कि होता है इंडियन रुपया, भारत में चलता है रुपया, जिसका लोगो होता है ये, आप देखते होंगे हर नोट में सिक्के में ये लोगो होता है। इसके बाद एक, एक करेंसी चलता है जिसका नाम है डॉलर। आप डॉलर के बारे में जरूर जानते होंगे, ठीक है। ये डॉलर है, ये डॉलर बेसिकली कहा जाए तो यूएस का है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, लेकिन इसका ग्लोबल में पूरे लगभग लगभग सारे कंट्री में इसका एक्सेप्टेंस है, इसको हर जगह एक्सेप्ट किया जाता है और इसको हार्ड करेंसी कहा जाता है, मतलब कि बहुत ज़्यादा वैल्यूबल करेंसी है, ठीक है। तो ये हो गया डॉलर। इसके बाद यहाँ पर है BUSD, ठीक है। तो BUSD जो है वो भी जस्ट लाइक एक डॉलर है और इसका और इसका रेट जो है सो दोनों बराबर रहता है, ठीक है। लेकिन ये जो है थोड़ा अलग है, ठीक है। इसके ऊपर जो है सो किसी गवर्नमेंट का रहता है, कंट्रोल रहता है, इसके ऊपर किसी, किसी गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं रहता है, ठीक है। ये है BUSD और ये बाइनेंस का अपना कॉइन है, पूरे ये वर्ल्ड में चलता है डॉलर।
तो आप Forsage से जो कमाएंगे वो BUSD कमाएंगे। यहाँ पर जैसे कि आपको पता है कि एक डॉलर में लगभग सत्तर से लेकर आपका पचहत्तर रुपये के आसपास होता है, ठीक है। एक ये रुपया है, मतलब कि एक डॉलर का सत्तर पचहत्तर रुपया होता है। ये हमेशा फ्लक्चुएट करता रहता है, कभी सत्तर से इकहत्तर हो जाए, बहत्तर हो जाए, चौहत्तर हो जाए, पचहत्तर हो जाए, ये हमेशा कम बेसी होता रहता है। इसके बारे में डिटेल अगर जानकारी चाहिए तो आप गूगल से जाकर चेक कर सकते हैं कि अभी डॉलर का रेट क्या है। गूगल में टाइप करेंगे what is the current dollar rate of in I N R, तो आपको दिखा देगा, ठीक है। तो ये डॉलर का रेट है, तो डॉलर के रेट के जैसा ही सेम है आपका BUSD का रेट। तो Forsage एक ऐसा सिस्टम है जहां से आप काम करके यहां पर अनलिमिटेड BUSD कमा सकते हैं, अनलिमिटेड, जितना चाहे, जितना बड़ा टीम होगा, जितना बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, जितना बड़ा आपका एफर्ट होगा, उतना ही ज्यादा आप यहां पर कमा सकते हैं। कोई लिमिटेशन नहीं, कोई बाउंडिंग नहीं है। और सबसे बड़ी बात है कि ये डॉलर आपको एक ऐसे जगह, ऐसे वॉलेट में रहेगा जहां पर वॉलेट आपका सिक्योर है। यहां पर आपको किसी भी तरीके के टेंशन करने की जरूरत नहीं है, ना किसी गवर्नमेंट से, ना किसी अथॉरिटी से, और ना ही किसी कोई किसी थर्ड पार्टी से। ये सिर्फ और सिर्फ आपका है, आपके ऊपर कंट्रोल रहेगा। जैसा कि आप रुपया को बैंक में रखते हैं, बैंक के ऊपर बैंक भी उसको कंट्रोल करता है, आप भी कंट्रोल करते हैं, आरबीआई कंट्रोल करता है, गवर्नमेंट कंट्रोल करता है, लेकिन ये BUSD सिर्फ और सिर्फ आप कंट्रोल करेंगे। ये बहुत ही एक तरीके से कहा जाए बहुत ही खतरनाक चीज और बहुत ही जबरदस्त चीज है BUSD। अब तो आप डॉलर और रुपया को समझ गए होंगे कि डॉलर क्या होता है और रुपया क्या होता है, ठीक है। तो अब यहां पर समझते हैं BUSD, ठीक है, BUSD। तो BUSD के बारे में मैंने पहले बताया था कि इसका रेट जो है सो हमेशा डॉलर के बराबर रहता है, ठीक है। जितना डॉलर रहेगा, अगर डॉलर सत्तर रुपये है तो BUSD भी सत्तर रुपये के आसपास होगा, अगर डॉलर पचहत्तर रुपये है तो डॉलर भी पचहत्तर रुपये होगा। इसका थोड़ा शॉर्ट फॉर्म जान लेते हैं, BUSD क्या होता है। BUSD, B USD तो मतलब डॉलर होता है, लेकिन बी से यहाँ हो गया बाइनेंस, ठीक है। बाइनेंस जो है ये इसका अपना डॉलर है, ठीक है। अब कहेंगे बाइनेंस क्या है, तो बाइनेंस एक एक्सचेंज है, ठीक है, जो क्रिप्टो ट्रेड या क्रिप्टो मार्केटिंग करते हैं। बाइनेंस अभी टॉप वन का सबसे बड़ा एक्सचेंज है ग्लोबल लेवल पर, इसमें बहुत बड़े लेवल पर काम किया जाता है। तो उसी एक्सचेंज का जो है सो अपना डॉलर है, जो स्टेबल crypto currency कहा जाता है, वो crypto currency है। अब यहां निकल के crypto currency क्या है, ठीक है, तो ये सारी चीजें चलती रहेगी। लेकिन आज मैं जो बात करने जा रहा हूं Forsage के बारे में, तो Forsage में इतना तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि Forsage एक सिस्टम है जहां से आप BUSD को कमा सकते हैं, ठीक है। अगर इससे पहले भी कोई प्रोजेक्ट आपने किया होगा, वो है आपका प्रोडक्ट बेस्ड, प्रोडक्ट बेस्ड, ठीक है, या फिर और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट होते हैं मनी रोटेशन टाइप का, ठीक है, मनी रोटेशन जहां से मनी को रोटेट किया जाए तो प्रोडक्ट बेस्ड में जो है सो आपको प्रोडक्ट मिलता है। तो इन दोनों में होता यह है कि आपके इनकम के ऊपर एक कंट्रोल रहता है, एडमिन का कंट्रोल रहता है, जिसका आपको कंपनी का मालिक कर सकते हैं, एमडी कह सकते हैं, या फिर सीईओ कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। कंपनी का ऑनर के पास जो आपका जितना भी इनकम होता है उसी के ऊपर आपका कंट्रोल रहता है। अगर यहाँ पे यहाँ पर काम कर रहे हैं, अगर आपका यहाँ पर पेमेंट ज़्यादा हो गया, अगर कंपनी भागना चाहे तो भाग जाएगा, आपका जो है सो पैसा कुछ नहीं मिलेगा, आपका जो है स्कैम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कंट्रोल रहता है, साथ ही साथ लिमिट रहता है कि अगर आपका डेली का या फिर मंथली का कितना आ रहा है, वीकली का कितना आ रहा है, उसके ऊपर कैपिंग रहता है। कैपिंग के ऊपर जब आप विड्रॉ करते हैं तो कुछ परसेंटेज चार्ज भी लगता है। तो यहाँ बहुत सारी बाउंडेशन रहता है, बहुत सारा डर भी रहता है। आपको कहने के तो प्रोडक्ट मिल जाता है, प्रोडक्ट कुछ भी काम का नहीं होता है, क्योंकि प्रोडक्ट खरीदने के लिए हम किसी प्रोडक्ट बेस्ड प्लान में ज्वाइन नहीं करते। हम मेरे हमारा जो मेन मकसद और मेन मोटो होता है हमारा इनकम करना, ठीक है। तो इनकम करने के लिए ये सारी चीजें होती है और यहाँ पर आपको इस प्रोडक्ट के नाम पर जो है सो यहाँ पर किया जाता है, लेकिन आपका जो बेसिक जो नीड है वो पैसा रुपया आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। अब चलिए यहाँ पर हम Forsage में बात करते हैं कि आप यहाँ पर पैसा कैसे कमा सकते हैं। Forsage में कमाने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है फिलहाल, ठीक है। एक है एक्स थ्री और एक है एक्स फोर। इससे पहले मैंने वीडियो बताया था एक्स थ्री एक्स फोर। दोस्तों अब यहाँ बात करेंगे Forsage में आखिर ऐसा क्या है, Forsage में अलग क्या है। तो Forsage में बहुत सारे चीज़ यूनिक है जो आपको दुनिया के किसी भी प्रोजेक्ट में आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। Forsage में है कि आप यहाँ पर अनलिमिटेड कमा सकते हैं, जो मैंने आपको पहले बताया था, कोई कैपिंग नहीं है, ठीक है, कोई फी आपका नहीं लगेगा। जो भी आप कमाएंगे आपको इंस्टेंट जो आपके वॉलेट में जीरो फी में आपका जो है डिपॉजिट हो जाएगा। कोई इसका एडमिन नहीं है, कोई आपके फंड का कोई कंट्रोल नहीं करेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर स्कैम होने का चांसेस ना के बराबर है, क्योंकि पैसा जो है सो कंपनी के पास ना एडमिन के पास नहीं जाता है। जो भी आप यहाँ पर वर्क करते हैं, जो भी आपका इनकम होता है, इंस्टेंट आपके वॉलेट में चला जाता है, ठीक है। तो जितना भी कमाएंगे, जितना भी BUSD आपका होगा, सीधा आपका वॉलेट में चला जाएगा BUSD का, ठीक है। तो जितना ज़्यादा BUSD आप कलेक्ट करेंगे उतना ही ज़्यादा समझिए एक BUSD है तो आपके पास एक डॉलर है, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्मार्ट मैट्रिक्स प्रोजेक्ट में आप कमा सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपको क्रेडिट हो जाएगा, बीच में आपको कोई इंटरफेयर करने वाला कोई थर्ड पार्टी यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि Forsage ने एक ऐसा सिस्टम ही बना दिया है जो डिप्लॉय कर दिया गया है बाइनेंस के स्मार्ट चेन के ऊपर। स्मार्ट चेन में ऑटोमेटिक सारा चीज डिस्ट्रीब्यूट होता है। जैसे ही मान लीजिए सपोज कीजिए कि आपका दस डॉलर से यहाँ पर ज्वाइनिंग होता है, तो दस डॉलर आपका हंड्रेड परसेंट जिसको मिलना रहेगा इंस्टेंट विद इन सेकंड में आपको मिल जाता है। आपके अपलाइन को चला जाएगा, क्रॉस लाइन को चला जाएगा, जहां जिसको according to X four and X three के अकॉर्डिंग जो भी डिस्ट्रीब्यूट होता है आसानी से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। बाकी अगर आपने एक्स थ्री एक्स फोर का वीडियो नहीं देखा होगा तो जाकर देख लीजिएगा, वहां पर मैंने डिटेल्स में बताया कि एक्स थ्री एक्स फोर क्या होगा। अगर यहाँ पर बताऊंगा तो यहाँ वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो आप जितना चाहे आप यहाँ पर BUSD को कमा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक सिस्टम है, सिस्टम प्रोवाइड कराता है Forsage, सिस्टम का नाम है Forsage। Forsage जो रन करता है वो बाइनेंस का स्मार्ट चेन जो है, बाइनेंस स्मार्ट चेन, उसके ऊपर रन करता है, ठीक है। और उसके ऊपर रन करके आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराता है, आप यहाँ पर कमाते हैं BUSD, ठीक है। तो उम्मीद है यहां तक आपका क्लियर हो चुका होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि मेरे पास जो BUSD है उसका मुझे करना क्या है। सपोज कीजिए कि आपके पास 1000 BUSD आपने कमा लिया, ठीक है, 1000 BUSD आपने कमा लिया, तो इस BUSD का करना क्या है, मुझे जो है सो इस BUSD को हम अपने बैंक अकाउंट में कैसे लेंगे। तो दोस्तों बैंक अकाउंट में लेने के लिए सिंपल सा है कि आपको एक एक्सचेंज है, उसका नाम है वजीर एक्स इंडिया में, ठीक है, इसका नाम है वजीर एक्स। वजीर एक्स में जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद साइन अप कीजिए, साइन अप करने के बाद केवाईसी कीजिए, बिल्कुल अपने रियल नाम से कीजिएगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड, आपका सेल्फी, सारा कुछ लगता है। तो वहां से जाकर ज्वाइन कर लीजिए, केवाईसी अप्रूव कर दीजिए और जो भी आपका BUSD है वो ट्रांसफर कर दीजिए वजीर एक्स में। वजीर एक्स में आपका BUSD आ जाएगा। उसके बाद आप इंस्टेंट BUSD को सेल आउट कर दीजिएगा, आपका रुपया में जितना भी होगा वो रुपया में आपको दिख जाएगा। विड्रॉ कर लीजिएगा यहां से वजीर एक्स में, आपका पाँच से दस सेकंड में अंदर आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। मतलब कि आपको यहाँ पर विड्रॉ करने की, एक्सचेंज करने का कोई टेंशन ही नहीं है। टेंशन रखिए तो सिर्फ और सिर्फ BUSD कमाने के लिए। BUSD आप कैसे कमाएंगे? BUSD आप तभी कमाएंगे जब आप यहाँ पर Forsage में वर्क करेंगे, Forsage में आप टीम बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों Forsage में दो तरीके का इनकम है, एक वर्किंग इनकम भी है जहां से आप काम करके भी कमा सकते हैं, और एक है नॉन वर्किंग इनकम भी। नॉन वर्किंग इनकम जहां से आप अगर काम नहीं भी करेंगे, थोड़ा बहुत काम करेंगे तो भी आपको यहां पर इनकम मिलेगा। लेकिन मुझे जो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा रिक्वेस्ट, सबसे ज्यादा सवाल आता है कि सर हमको नॉन वर्किंग ही लेना है, हमको वर्किंग नहीं लेना है, हम काम बिल्कुल नहीं करेंगे, मुझे सिर्फ और सिर्फ नॉन वर्किंग चाहिए। तो दोस्तों एक्चुअली अगर कहा जाए तो नॉन वर्किंग ऐसा कुछ होता ही नहीं वर्ड। नॉन वर्किंग का मतलब हो गया कि अगर मान लो 10 लोग हैं, ठीक है, अगर आपके टीम में 10 लोग हैं, 10 लोग में अगर सिर्फ 8 लोग ही काम कर रहे हैं, 2 लोगों को नॉन वर्किंग मिलेगा। अगर 10 में 6 लोग ही काम कर रहे हैं तो 4 लोगों को नॉन वर्किंग मिलेगा। अगर 10 लोग में 5 लोग ही काम कर रहे हैं तो भी 5 लोगों को नॉन वर्किंग मिलेगा। लेकिन अगर 10 लोग में 10 लोग भी कोई भी काम नहीं करेंगे तो फिर ये नॉन वर्किंग किसी को नहीं मिलेगा। उम्मीद है सिंपल चीज को आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो नॉन वर्किंग में आपको बेनिफिट तभी मिलेगा जब आप थोड़ा बहुत काम करेंगे। मैं ये नहीं कहता कि आप 100% काम कीजिए, 50% कीजिए, 40% कीजिए, 30% कीजिए, और जितना परसेंट करेंगे उतना ही परसेंट आपके टीम से भी करवाइए। सपोज कीजिए कि आपने अगर यहाँ Forsage में पचास सौ BUSD का ज्वाइनिंग किया, 100 BUSD ने अपनी आईडी को एक्टिवेट किया, तो जितने भी आपके टीम होंगे उन सभी टीम से 100 BUSD से आईडी को एक्टिवेट कर दीजिए, एक्टिवेट करवा दीजिए। तो आपको बेनिफिट ये होगा कि जो भी आपका यहाँ पर 100% आपको बेनिफिट मिल जाएगा। अगर आपने 100 लोगों को करा दिया तो 100 इंटू सौ आपको जो है सो यहाँ पर दस हज़ार डॉलर का बेनिफिट हो जाएगा। अब दस हज़ार दस हज़ार डॉलर का बेनिफिट का क्या होता है, तो आप गुना कर दीजिए दस हज़ार इंटू सत्तर, ठीक है, दस हज़ार इंटू सत्तर, तो आपको यहाँ पर सात लाख डॉलर के आसपास यहाँ पर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप इस चीज को समझ गए होंगे कि Forsage।